दोस्तों आज की इस वीडियो में देखिए हम Indian Geography का बहुत ही important topic डिसकस करने वाले हैं, जो कि है Indian River, भारती नदिया, ठीक है, बहुत ही important topic है, हर exam में दोस्तों यहां से एक या दो question जरूर आपको देखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे कि आपका Indian River से एक या दो number जो है, वो बिल्कुल पक्का हो जाए, ठीक है, especially PST exam में देखिए, यहां से question जरूर पूछा जाता है, इस topic को देखिए हम friends, दो lecture में cover करेंगे, ठीक है, दो वीडियो में हम इसको cover करेंगे, बहुत ही बड़ा topic है, पहले वीडियो में देखिए हम सारा theory section को cover करेंगे, एंड second वीडियो में हम Indian river से related सभी important question जो है, वो solve करेंगे, 50 plus important question जो last year exam में पूछे गए हैं, वो सारे question जो है, हम solve करेंगे second lecture में, ओके, तो पहला lecture जरूर ध्यान से देखिएगा, क्योंकि जो second lecture आने वाला है, आपको उसी lecture में से exam में question देखने को मिल जाएगा, तो lecture को बिना skip करिए, पूरा देखिएगा, देखिए सबसे पहले मैं आपसे एक important shit discuss कर लेता हूँ, दो term आपको देखिए इस lecture में बार-बार सुनने को मिलेगी, तो आप confuse ना हो, इसलिए मैं आपको पहले वो clear कर देता हूँ, estuary और delta क्या होता है, estuary को देखिए हिंदी मे बोला जाता है, जुआर नदमूग, ठीके, तो क्या होता है, हम पहले discuss कर लेते हैं, सागर तर्ड पर इस्थीत, आदा बंध खारे पानी का वशेत्र होता है, estuary, जहां पर नदियों का ताजा पानी जो है, वो समुद्र के खारे पानी के साथ मिलता है, ठीके, तो आपको clear ह estuary क्या होता है, आदा बंध खारे पानी का वशेत्र जहां पर नदियों का ताजा पानी जो है, वो समुद्र के खारे पानी के साथ में मिलता है, clear, कौन-कौन सी नदियां जो है, वो estuary बनाती है, नर्मदा नदी, तापती नदी, मांडवी नदी, ये जो नदियां है, ये est estuary मतलब ज्वार नद मुख का निर्मान करती है, आगे lecture में मैं आपको clear करूंगा इस सीच को, बस इत्ता ध्यान रखे कि estuary होता क्या है, आगे बात करते हैं, देखे डेल्टा जो है, ये क्या होता है, तो देखिए नदी जहां पर सागर से मिलती है, उस जगह पर नदी कर लाए गए मिट्टी के कारण, जो मुख्य नदी होती है, वो कई सारी धाराओं में बढ़ जाती है, तो उस सागर किनारे, त्रिभुजाकार शेत्र को ही क्या बोला जाता है, डेल्टा बोला जाता है, डेल्टा जो होते हैं, वो प्राया उपजाव मिट्टी का निर्मान करते हैं ठीक है फ्रेंट्स तो आपको clear वा डेल्टा क्या होता है और एस्चूरी क्या होता है ध्यान रखिएगा गंगा ब्रह्मपूत्र महानदी गोदावरी क्रश्णा कावेरी ये सब जो नदियां है ये डेल्टा का निर्मान करती हैं आगे हम ये लेक्चर में डिसकस करने वाले हैं तो बस एस्चूरी क्या होता है और डेल्टा क्या होता है आई होप आपको समझ में आ गया होगा चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि भारत का जो अपवा तंत्र है, drainage system में, वो क्या है? तो सबसे पहले ये word को हम clear कर लेते हैं कि drainage system अपवा तंत्र होता क्या है? अपवा तंत्र जो शब्द है, ये एक नदी तंत्र की व्याख्या करता है, जिसमें अलग-अलग दिशाओं से छोटी-छोटी धाराएं आकर एक मुख्य धारा का निर्मान करती है, मतलब मुख्य नदी का निर्मान करती है, ओके? यहाँ पर जो अलग-लग दिशाओं से छोटी-छोटी धाराएं आती है, वो मुख्य नदी की क्या होती है, सायक नदियां होती है, समन में आया आपको अपवा तंतर शब्द जो है एक नदी तंतर की व्याख्या करता है तो भारत के अपवा तंतर ड्रेने सिस्टम के हम बात करेंगे तो इसे हम दो भागों में पढ़ेंगे कौन-कौन से देखिए स्ट्रक्चर समझ लीजे पहले कि किस तरीके से हम इस टॉपिक को स्टड़ी करने वाले हैं तो देखिए दो भागों में हम इसको पढ़ने वाले हैं एक हिमालाई अपवा तंतर और प्राइदी पी अपवा तंतर हिमालाई अपवा तंतर में हम सिंदू नदी तंतर, गंगा नदी तंतर और ब्रह्मपूत्र नदी तंतर की बात करेंगे मतलब इसमें जो मुख्य नदी होगी वो कौन से होगी? सिंदू नदी होगी, गंगा नदी होगी और ब्रह्मपूत्र नदी होगी और इन मुख्य नदियों की बहुत सारी क्या होती है, सायक नदिया होती है, तो वही हम इसमें डिसकस करने वाले हैं, सेकेंड देखिए प्राइदिपी अपवात अंतर में हम मद्य और दक्षिन भारत की नदियों को डिसकस करेंगे, जैसे कि नर्मदा नदी, तापती नदी, महानदी, गोदावरी, क्रशना, कावेरी, इन सब नदियों को हम डिसकस करेंगे प्राइदिपी अपवात अंतर में, और लास्ट में देखिए, कुछ इंपोर्टेंट नदिया में आपसे डिसकस करूंगा, जहां से एक्जाम में अक्सर कोशन पूछ लेते हैं, तो सबसे चीन के देखिए, तिबबत इस्थित मानसरवर जिल के निकट, इसका उदगम होता हैं, और उत्तर पश्रिम दिशा में भैते हुए, भारत के लद्दा के दमचोक के पास से इंटर करती हैं, ओके, आगे भहती हुई ये नदी, गिलगित से होते हुए, दर्दिस्तान के पा और जिल के निकट से सिंदु नदी का उदगम होता हैं, भारत होते हुए, ये पाकिस्तान में इंटर करती हैं, और अरब सागर में जाकर मिल जाती हैं, ध्यान रखिएगा भारत का जो ले शहर है, वो सिंदु नदी के दाएं तर्ट परिस्ती थें, ये एक्जाम में कोशन रावी, व्यास और सतलज नदी, ये पांचो नदियां जो है, वो सिंदु नदी में आकर मिलती हैं, उसके बाद में सिंदु नदी जो है, वो अरब सागर में जाकर मिल जाती हैं, इसमें देखिए चेनाब और सतलज, इसकी दो सबसे बड़ी सायक नदी आएं, चले एक एक इस नदी का निर्मान जो है वो दो नदियों से होता हैं एक चंद्रा और भागा इसलिए इसे हिमाचल प्रदेश में चंद्र भागा नदी के नाम से भी जाना जाता हैं। इस चीज़ को हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जेलम नदी की। जेलम नदी का उदगम जो है वो कश्मीर घाटी के बेरी नाग के निकट से होता है। ये नदी एक सो सितर किलो मेटर भारत पाकिस्तान सीमा का निर्मान करती हुई पाकिस्तान के जंग के निकट चेनाब नदी में आकर मिल जाती है। जेलम नदी काहां से उदगम होता है। कश्मीर घाटी के बेरी नाग से इसका उदगम होता है। इसके बाद देखे रावी नदी की बात करते हैं तो ये नदी हिमाचल प्रदेश के रोतंग दर्रे से निकलती हैं और कश्मीर प्रवेश करती हैं। व्यास नदी जो है वो रोतांग दर्रे से निकलती हैं और व्यास नदी हिमाचल प्रदेश के कुलू घाटी में बहते हुए पंजाब के हरीके में सतलज नदी से आकर मिल जाती हैं। प्रद्रात में एंटर करती हैं। राजयस्तान में इसकी सबसे अधिक लंबाई हैं चार्ट सो सितर किलोमेटर। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। साती ध्यान रखेगा फ्रेंड्स। पाकिस्तान के जैसा के मैंने आपको बताया कि भावालपूर में सतलज नदी जो है वो चेनाब नदी से मिलती हैं। तब ये चेनाब से मिलने के बाद में पंच नद नदी का निर्मान करती हैं। मतलब इस पॉइंट पर पांचो नदियां जो है वो एक हो जाती हैं। जेलम, रावी, सतलज, व्यास और चेनाब। ये पांचो नदियां एक होकर आगे बढ़ती हैं। इसलिए इसे पंच नद नदी का नाम दिया गया है। मतलब सिंदू नदी में मिलने से पहले 45 किलोमेटर तक ये पांचो नदियां एक होकर आगे बढ़ती हैं। तो पंच नद नदी किसे बोला गया है ये आपको क्लियर हो गया होगा। इस चीज को ध्यान रखेगा। अब देखिए फ्रेंड्स धिमाग में एक बात आती है कि सिंदू, चेनाप, जेलम, रावी, सतलज और व्यास नदी जो है ये सारी नदिया भारत में होते हुए भेती हैं। उसके बाद में पाकिस्तान में इंटर करती हैं। तो भारत अगर पूरी तरह से इन नदियों को रोक ले तो पाकिस्तान के पास तो पानी कैसे पोचेगा। तो इसको ध्यान में रखकर एक सिंदू जल समझोता हुआ था 1960 में, पानी के वित्रन के लिए। तो ये चीज भी आपको पता होना चाहिए, इसलिए ध्यान से सुनियेगा, 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच में एक संधी हुई थी, सिंदू जल संधी, इस संधी के अनूसार, तीन पूर्वी नदियों का कंट्रोल जो है, वो किसे दिया गया, भारत को दिया गया, व्य किस नदी का कंट्रोल किस देश को दिया गया है, ये आपको पता होना चाहिए, व्यास, रावी और सतलज नदी का भारत को दिया गया, सिंदू, चेनाब और जेलम का कंट्रोल दिया गया पाकिस्तान को, तो ये हमने अच्छे से पुरा डिसकस करा, सिंदू नदी तंत्र, आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है यहाँ पर जो मुख्य धारा थी वो कुन सी थी, सिंदू नदी थी, उसकी बहुत सारी सायक नदियां थी, जेलम, रावी, सतलच, व्यास और चेनाप, ये उसकी सायक नदियां थी, जो हमने अच्छे से डिसकस कराएं, चलिए कितनी है, दो जार इकोत्तर किलोमेटर जो है भारत में इसकी लंबाई है, बाकी जो है वो बांगलादेश में है, आगे देखेगा इंपोर्टेंट चीज, सतोपत हिमानी से निकली अलकनंदा नदी, और गोमुक से निकली भागिरती नदी, जब देव प्रयाग में आकर मि गंगोत्री से 19 किलोमेटर दूर गोमुक से निकलती है भागिरती नदी, वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशन है, ठीके, बहुत बार एक्जाम में कोशन ये पूछा गया है, और अलकनंदा नदी और भागिरती नदी किस इस्थान पर आकर मिलती है, किस इस्थान पर देव प्रियाग में आकर मिलती है, ये चीज आपको पता होना चाहिए, ओके, अलकनंदा नदी की देखिए दो प्रमुक सायक नदिया है, वो ध्यान रखिएगा, एक पिंडार नदी और एक मंदाकनी नदी, पिंडार नदी जो है, ये अलकनंदा को कंड प्रियाग में आकर मिलत रुद्र प्रियाग में अलक नंदा को मंदाकनी नदी मिलती है और देव प्रियाग में अलक नंदा को भागी रती नदी मिलती है ठीके ये चीज़ ध्यान रखेगा important है साथी धोली गंगा जो है वो अलक नंदा को विश्णु प्रियाग में आकर मिलती है और friends प्रसिद्ध क इस नदी के तड़ परिस्थित हैं ये आपको पता होना चाहिए, मंदाकनी नदी के तड़ परिस्थित केदारनात मंदिर और अलग नंदा नदी के तड़ परिस्थित बदरिनात मंदिर, क्लियर हुआ, उत्राकंड से देखे निकली गंगा, उत्तरप्रदेश, बिहार होते ह पशिब मंगाल तक बैती हैं। पशिब मंगाल के फरक्का पर ये दो धाराओं में बढ़ जाती हैं। पर ये ब्रहम पुत्र नदि इए उसका संयूक्त रूप क्या क्यलाता हैं। और बनगाल की खाडी में में ये नदी जो है जाकर मिल जाती हैं। ठीके friends इस चीज को ध्यान रखेगा। में ये बनगाल की खाडी में मिलती हैं। Clear? अब देखिए गंगा नदी की बहुत सारी सायक नदी आएं. गंगा नदी तंत्र जो है उसमें देखिए बहुत सारी इसकी सायक नदी आएं. कौन-कौन सी? यमुना नदी, कोसी, सोन, गोमती, दामोदर, घागरा जिसे सरीव नदी कहते हैं, गंडक और राम गंगा नदी. ये सब नदियां जो है गंगा नदी की सायक नदिया हैं और बहुत सारी सायक नदियों की भी अपनी सायक नदिया हैं उन सभी को हम अच्छे से डिसकस करने वाले तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं यमुना नदी से देखिए गंगा की सबसे बड़ी सायक नदी अगर कोई सी है तो वो कौन सी है यमुना नदी है जो की उत्राखंड के बंदरपूद चोटी परिस्तीत यमुनोत्री हिमानी से निकलती है कहां से निकलती ध्यान रखेगा उत्राखंड के बंदरपूद चोटी से निकलती है ये नदी उत्राखंड से हर्याना और दिल्ली उत्तरपदेश से भहते हुए प्रियाग राज इलाबाद में गंगा नदी से जाकर मिल जाती है कहां पर मिलती है यमुना नदी गंगा से इलाबाद मतलब प्रयाग राज में आकर मिलती है यमुना नदी का प्राचिन नाम ध्यान रखिएगा कालिंदी नदी है क्या नाम है कालिंदी नदी अभी देखिए एक-दो साल पहले ये कोशन पूछ लिया था रेलवे में तो इस चीज को ध्यान रखिएगा यमुना नदी जो है इसका भी देखिए एक अपने आप में अपवा तंत्रे मतलब इसमें बहुत सारी सायक नदी आकर मिलती है यमुना में उसमें देखिए कौन-कौन सी चंबल नदी, बेतवा नदी, केन नदी ये नदियां जो है यमुना नदी में आकर मिलती है अब देखिए इनको भी हम डिसकस कर लेते हैं क्योंकि कोशन यहां से भी बनता है तो चंबल नदी के सबसे पहले बात करते हैं ये नदी देखिए मध्यप्रदेश के इंदोर इस्थीत महुशेत्रे के जानापाव परवत से निकलती हैं कहां से निकलती हैं इंदोर से देखिए मध्यप्रदेश से निकलती हैं और उत्तर मद्य भाग में बहते हुए ये नदी राजस्थान से होकर उत्तर पदेश के इटावा में यमुना नदी से आकर मिल जाती है। कौन सी चंबल नदी? इस नदी की देखे लंबाई कितनी है कुल? 965 किलोमेटर हैं। इसके बाद देखे बेतवा नदी मद्य पदेश के बोपाल से निकलती हैं, जो उत्तर पूरवी दिशा में बहते हुए उत्तर पदेश के हमिरपूर में यमुना नदी से आकर मिल जाती हैं। बेतवा नदी भी मद्धिपदर से निकलती हैं। ध्यान रखेगा एक प्रसिद्ध स्थान सांची जो है वो बेतवा नदी के किनारे पर ही इस्ती थें। बेतवा नदी के अगली हम देखे सायक नदी की बात करते हैं जो की है कोसी नदी जो है ये नेपाल में हिमाले से निकलती हैं और आगे बढ़ते हुए बिहार में प्रवेश करती हैं। ये नदी प्राय अपना मार्ग जो है बदलने के करण चर्चा में रहती हैं। इसमें आन नदी बियार के कटियार में गंगा नदी से आकर मिल जाती हैं तो कोसी नदी को हमने डिसकस करा ध्यान रखेगा इसके बाद बात करते हैं देखे दामोदर नदी की जो की गंगा नदी की सायक नदी है जारकन के देखे छोटा नागपूर पटार से निकलती है और पशिम में बैते हुए ये हुगली नदी में जाकर मिल जाती हैं, जो हमने बात करी थी कि फरक्का में गंगा नदी जो है वो दो धाराओं में बढ़ जाती हैं, एक हुगली और एक मुख्यदारा भागी रती में, तो देखे हुगली नदी में आकर कौन सी नदी मिलती हैं, दामोदर ध्यान रखेगा प्रदूशन के कारण इस नदी को जेविक मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। इस चीज को ध्यान रखेगा पुरानिक मानिताओं के अनुशार भगवान राम ने जब रावन का वद किया था तब ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्त होने के लिए उन्होंने गोमती नदी में ही इसनान किया था। एक इंपोर्टेंट चीज में आपको बता रहा हूँ सोन नदी जैसे कि मैंने आपको बताया उत्तर क्यों और बैती हैं ठीके और उपर से जो यमुना नदी आ रही हैं यमुना नदी और सोन नदी इन दोनों के देखिए जल विभाजन का काम जो है वो कोन करता हैं इन दोन नदी और यमुना नदी के बीद जल विभाजन का काम कोन सी पाड़िया करती हैं केमूर की पाड़िया करती हैं ओके इसके अलावा देखिए गंगा नदी की सायक नदियों में घागरा नदी आती हैं जिसे सर्यू नदी के नाम जाना आता हैं और गंड़क नदी जो की गंगा नदी के दाएं थर्ट पर आकर मिलती हैं और कौन सी नदी बाएं थर्ट पर आकर मिलती हैं तो इस चीश को लेकर confusion होता हैं तो इसको हम clear कर लेते हैं देखिए गंगा नदी के दाएं थर्ट पर तीन नदियां आपको दिमाग में रखनी हैं एक है यमुना नदी, सोन और टॉंस नदी ठीक है ये नदियां जो है गंगा नदी के दाएं थर्ट पर आकर मिलती हैं ओके बाएं थर्ट की बात करते हैं तो गोमती गंडक घागरा और कोसी नदी ये नदियां जो है गंगा नदी के बाएं थर्ट पर आकर मिलती हैं तो बहुत ही सिंपल है यमुना न इससे रिलेटेट भी कोशन एक्जाम में पूछा आता हैं, तो ये चीज इसलिए हमने क्लियर कर लिए हैं। हम देखें, तो उत्राकंड से निकलती हैं, उत्तरपदेश होते हुए बिहार में इंटर करती हैं और फिर परशिम मंगाल में इंटर करती हैं और वहाँ से बंगलादेश में चली जाती हैं। ठीक है फ्रेंड्स? तो ये गंगा नदी तंतर को हमने अच्छे से पूरा डिसकस कर आए तो question जो है इससे भाहर कुछ नी जाने वाला है हमने अच्छे से यहाँ पर clear कर लिया इसको आगे बात करते हैं friends हम ब्रह्मपूत्र नदी तंत्र को यह भी बहुत ही important है यहां से देखिए आई एस exam में बहुत ज़्या question पूछे आते हैं तो इसको भी हम clear कर लेते हैं ब्रह्मपूत्र नदी जो है यह नदी तिबबत भारत और बंगलादेश से होकर बैती हैं यह नदी तिबबत के मांसरोवर जिल के निकट से निकलती हैं ध्यान रखेगा ब्रह्मपूत्र सतलज और सिंदु नदियां यह नदि साती इसे तिबबत में सांगपो के नाम से भी जाना जाता हैं दोनों नाम ध्यान रखेगा यरलूंग जंगबो और सांगपो के नाम से जाना जाता हैं ब्रह्मपूत्र नदी को तिबबत में जब यह नदी भारत के असम घाटी में प्रवेश करती हैं तब इसे यहां पर जमुना के नाम से जाने आता हैं। देखिए तिबबत में इसे यरलूंग जंगबो और सांगपो के नाम से जाने आता हैं। भारत में इसे अरुनाचल प्रदेश में दियांग के नाम से जाने आता हैं। और जब ये बांगलादेश में इंटर करती हैं तब इसे जमुना के जाना जाता हैं बांगलादेश में देखिए ये नदी जो है गंगा नदी मतलब पदमा नदी के साथ में मिल जाती हैं और गंगा ब्रहमपुत्र सयुक्त रूप से मेगना के नाम से आगे बढ़ती हैं और विश्वक का सबसे बड़ा नदी डेल्टा जो है सुन्दरवन डेल खेते हैं और लास्ट में ये मेगना नदी जो है बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती हैं क्लियर हुआ आपको ब्रहमपुत्र नदी के देखिए सायक नदियों की बात करते हैं तो जितना मैं आपको बता रहा हूँ सारी important है एक भी मत छोड़िएगा हर एक सायक नदी से बराक और कपीली नदी ये जितनी भी नदिया हैं ये ब्रहमपुत्र की सायक नदिया हैं सारे नाम आपके दिमाग में सेट हो जाना चीए तिस्ता सुवनसिरी कमेंग मानस दिबांग लोहित बराक और कपीली ये सारी नदिया जो है ब्रहमपुत्र की सायक नदिया हैं इसम important point discuss कर लेते हैं तिस्ता नदी का उद्गम कहां से होता हैं सिक्कीम से होता हैं पश्चिम मंगाल से होते हुए बांगलादेश में प्रवेश करती हैं और वहां बर्मपुत्र से जाकर मिल जाती हैं लोहित नदी जो है इसे खून की नदी के नाम से भी जाना जाता है किस नदी को खून की नदी के नाम से जाना जाता है लोहित नदी को बराक नदी जो है ये मणीपूर की पाड़ियों से निकलती हैं मणीपूर से होते हुए मिजोरम में इंटर करती हैं असम होते हुए ये बांगला देश में प्रवेश करती हैं, और मेगना नदी में जा कर मिल जाती हैं। बराक नदी जो है अरुनाचल प्रदेश में इंटर नहीं करती हैं। ये चीज आप जरूर ध्यान रखेगा। ब्रहma पूत्र नदी जो है गंगा नदी के साथ मिलकर विश्वक के सबसे बड़े नदी डेलटा सुंदर्वन डेल्टा का निर्मार करती हैं जैसा कि हम डिसकर्स कर चुके हैं ब्रह्मपूत्र नदी में ही वीश्वक का सबसे बड़ा नदी द्वीप, वर्ल्ल लार्जेस रिवर आइलेंड जो है माजूली वो इस्तिते हैं, कहां पर असम में, माजूली जो है वो वीश्वक का सबसे बड़ा नदी द्वीप हैं, ब्रह्मपूत्र नदी में इस्तिते है ठीक है असम में ये चीज़ आप ध्यान रखेगा तो ये ब्रह्मपूत्र नदीतंत्र को हमने अच्छे से डिसकस करा है इसमें ब्रह्मपूत्र की सायक नदियां जो मैंने आपको बताईए वो आप बिल्कुल ध्यान रखेगा महां से एक्जाम में देखे बहुत कोशन पूछे जाते हैं तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने अच्छे से हिमालाई नदीतंत्र को डिसकस करा जिसमें हमने सिंदू नदीतंत्र, गंगा नदीतंत्र और ब्रह्मपूत्र नदीतंत्र को अच्छे से डिसकस करा है इसके बाद देखें आगे हम बात करते हैं प्रायदीपी नदी तंतर की मतलब दक्षिन भारत की नदियों की तो हिमालाई नदी तंतर की तुलना में प्रायदीपी नदी तंतर जो है वो बहुत अधिक पुराना है तो ऐसा माँ समझेगा कि हिमालाई नदी तंतर बहुत अधिक पुराना हैं, प्रायदीपी नदी तंतर जो है, वो सबसे ज़्यादा पुराना है ठीक है? दक्षिन भारत की नदियां जो है, वो प्रायव वरक्षन नुमा अपवात तंतर का निर्मान करती है किस थरीके का अपवात अंतर का निर्मान करती है वरक्ष नुमा अपवात अंतर का निर्मान करती है दक्षिन भारत की नदियां प्राइदिपी नदियों के अपवात अंतर में हम देखिए कौन-कौन सी नदियों को डिसकस करेंगे नर्बदा नदी, तापती नदी, माही नदी, गोदावरी, क्रशना, कावेरी और महा नदी को अच्छे से हम डिसकस करने वाले हैं इसमें देखिए नर्बदा, तापती और माही नदी जो है वो अरब सागर में गिरती है पशिम की और बहते हुए अरब सागर में गिरती हैं जबकि गोदावरी, क्रशना, कावेरी और महा नदी जो है ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं चलिए सबसे पहले हम अरब सागर में गिरने वाली नदियों की बात करते हैं जिसमें सबसे पहले आती है नर्मदा नदी Very very important है मध्य प्रदेश के अमर कंटक्ट से इसकी उत्पत्ती होती है पशिम की और बैते हुए 1312 किलोमेटर की दूरी तय करने के बाद में ये खंबात की खाड़ी में जाकर मिल जाती है देखें नर्मदा नदी के उत्तर में पढ़ता है विंद्याचल परवत और दक्षिर में पढ़ता है सत्पुडा परवत और इन दोनों परवतों के बीच में ब्रंश गाटी मतलब रिफ्ट वेली से होते हुए बहती है नर्मदा नदी इस चीज़ को ध्यान रखिएगा रिफ्ट वेली से होते हुए बहती है नर्मदा नदी ब्रंश गाटी से होते हुए बहती है नर्मदा नदी ये नदी मध्य परदेश की सबसे बड़ी नदी है सबसे लंबी नदी कौन से है मध्य परदेश की नर्मदा नदी है नर्वदा नदी और एक सोन नदी, सोन नदी हमने पहले डिसकस करा था जो कि गंगा नदी में जाकर मिल जाती हैं, पटना के पास में, नर्वदा नदी निकलती हैं, जो कि ब्रंश गाटी से बहते हुए, खंबात की खाड़ी में जाकर मिल जाती हैं, ओके, इसके बाद देख तापती नदी और नर्वदा नदी दोनों नदियां जो है वो ब्रंश गाटी से होते हुए बहती हैं ठीक है वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट है तापती नदी और नर्वदा नदी जो है ये ब्रंश गाटी से मतलब रिफ्ट वेली से होते हुए बहती हैं इसके बाद की एक मात्र एसी नदी है जो करकर एखा को दो बार गाड़ती है कौन सी नदी माही नदी ठीक है फ्रेंट्स तो यह हमने अच्छे से डिसकस करा नर्बदा नदी तापती नदी और माही नदी जो है वो पश्शिम की और बहते हुए खंबात की खाड़ी मतलब अरब सागर में जाकर मिल जाती है इसमें ध्यान रखेगा तापती नदी और नर्बदा नदी जो है वो रिफ्ट वेली मतलब ब्रंश गाटी से होते हुए बहती है और स्टार्टिंग में हमने डिसकस करा था कि तापती नदी और नर्बदा नदी जो है वो एश्यूरी का निर्मान करती है जब ये समुदर से मिलती है वहाँ पर एश्यूरी का निर्मान करती है कौन सी नदी तापती नदी और नर्बदा नदी साथी धियान रखेगा गोवा में बहने वाली मंडोवी नदी जिसे मांडवी नदी कहते हैं वो भी एशुरी का निर्मान करती है वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट है ये इस चीज को ध्यान रखिएगा नर्वदा नदी, तापती नदी, एशुरी का निर्मान करती है आगे आप देखिए पुर्वकी और बहने वाली नदीयों की बात करते हैं उसमें सबसे पहले हम डिसकस करेंगे गोदावरी नदी बहुत ही इंपोर्टेंट है इस नदी की कुल लंबाई कितनी हैं? 1465 किलोमेटर हैं ये प्राइदी पी ये भारत की सबसे लंबी नदी हैं ध्यान रखेगा वर्ड को प्राइदी पी ये भारत की सबसे लंबी नदी कुनसी हैं? गोदावरी नदी भारत की सबसे लंबी नदी पुछा यादा तो गंगा नदी है ठीक है? वर्ड को आप ध्यान रखेगा ये नदी जो है महारास्ट के नासिक जिले के त्रंबकेशवर से निकलती है और दक्षिन पूर्वक्यों और बहते हुए बंगल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है ध्यान रखेगा गुदावरी नदी की सायक नदियों की बात करें क्योंकि गुदावरी नदी का भी अपना एक अपभात अंत्र हैं तो इसकी सायक नदियां है कौन-कौन सी? पेनगंगा, इंदरावती और प्रणीता इंदरावती बहुत ही इंपोटेंट है यहां से देखे एक्जाम में कोशन पूछा गया था हैं, आपर 2015 में, तो clear हुआ, आगे बात करते हैं friends, क्रश्णा नदी की, क्रश्ना नदी जो है वो प्राइदेपी भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है इसका उद्गम जो है महाराष्ट के माबलेश्वर के पास से होता है क्रश्णा नदी जो हे महारास्ट से होते हुए करनाटक, तेलंगाना और आंदरपदेश से भहते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है क्रश्णा नदी की प्रमुख सायक नदीयों की बात करें तो उसमें तुंग बद्रा, भीमा और कोईना नदी है क्रश्ना नदी की तीन सायक नदियां तुंग बद्रा, कोईना और भीमा नदी है ध्यान रखेगा क्रश्ना नदी जल विवाद जो है वो क्रश्ना नदी के जल बटवारे से संबन दीते हैं जो की आंदरपदेश, करनाटक और महारास्ट के बीच 1957 से चल रहा है ठीके क्रश्ना नदी जल विवाद जो है वो आदरपदेश, करनाटक और महारास से संबन दीते हैं इसके बाद देखिए अगली नदी की बात करते हैं वो है महा नदी महा नदी की देखिए लंबाई कितनी है 851 किलोमेटर है महा नदी चतिसगड उडिसा की प्रमुक नदी है इसका उदगम चतिसगड के रायपूर के निकट सिहावा पहाडी से होता है और ये नदी पूर्वकी और बैते हुए उडिसा में प्रवेश करती है और डिल्टा का निर्मान करते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है ध्यान रखिएगा महा नदी की सबसे important सायक नदी जो है वो कौन सी है तेल नदी है ये exam में question पूछा जाता है यहां से कि तेल नदी किस नदी की सायक नदी है तो महा नदी की सायक नदी हैं तेल नदी, साथी जोक नदी जो है वो भी महा नदी की सायक नदी है इसके बाद बात करते हैं कावेरी नदी की इस नदी की लंबाई जो है वो कितनी है 800 किलोमेटर हैं करनाटक के कुर्ग के निकट ब्रमगीरी पाड़ियों से निकलती है और करनाटक तमिलनाडू से बहते हुए तीरुचिरा पल्ली के निकट बंगल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है ध्यान रखेगा इसे दक्षिन भारत की गंगा के नाम से भी जाना जाता है किसे कावेरी नदी को जाना जाता है यह देखी हमने यहाँ पर प्राइदीपी भारत की नदियों को अच्छे से डिसकस करा इसमें ध्यान रखेगा फ्रेंड्स गंगा नदी, क्रशना नदी, कावेरी नदी, महा नदी जो है ये डेल्टा का निर्मान करती है ठीके एश्चुरी का निर्मान नहीं करती है क्रश्ना नदी, महा नदी, कावरी नदी, गोदावरी नदी ये डेल्टा का निर्मान करती है ठीक है जिसमें क्रश्ना नदी, गोदावरी नदी जो है वो भारत का दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा जो है वो बनाती है पहला कुन बनाती है गंगा ब्रह्मपुत्र नदी भारत का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है दूसरा क्रशना और गुदावरी नदी बनाती है जारकंड से निकल कर पशिब मंगाल उडिसा से होते हुए बंगाल की खाडी में जाकर गिर जाती है प्रसिद्ध शहर जमशेथपूर जो है टाटा नगर वो इसी नदी के तड़ पर इस्तित हैं किस नदी के स्वन रेखा नदी के तड़ पर ही इस्तित हैं इसके बाद देखे लूनी नदी की बात करते हैं, important है, इसका उदगम अजमेर के निकट अरावली पहाडियों के नाग पहाड से होता हैं, राजेस्तान से बैते हुए गुजरात में इंटर करती हैं और गुजरात के कच्छ के रन में ये नदी जो है विलूपत हो जाती हैं, इसके बाद काली नदी को डिसकस करते हैं, इस नदी को शारदा और काली गंगा के नाम से भी जाने आता हैं, ये नदी हिमालाय स्थित काला पानी नामा के स्थान से निकलती हैं, उत्राखन में बैते हुए उत्तर पदेश में प्रवेश करती हैं, और बैते हुए गागरा जिसे सर्यू नदी कहते हैं, उसके साथ में जाकर जॉइंट हो जाती हैं, काली नदी, साथी ध्यान रखेगा, very very important, ये नदी जो है, भारत के पूर्व की ओर, भारत नेपाल के अंतराश्टी सीमा बनाती हैं, कौन सी नदी, काली नदी, भारत और नेपाल के बीच में अंतरा पूरब की ओर, नदी के सायक नदी हैं, ऐसा नहीं है, पेनार नदी जो है, भारत की एक प्रमुक नदी है, और ये करनाटक के नंद दूर्ग पहाड़ी से निकलती हैं, पूरब की ओर 970 किलोमेटर बैकर, बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती हैं, ठीक है, तो करनाट प्रमुक नदी है, पेनार नदी, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमने, हिमालाई नदी तंत्र, प्राइदी पी नदी तंत्र को अच्छे से डिसकस करा, और अलग से कुछ इंपॉर्टेंट नदियों से रिलेटेट पॉइंट्स भी डिसकस कर लिए, तो यहाँ पर द लेक्चर देखना बहुत ही जरूरी है, जिससे कि आपका confidence जो है वो बढ़ेगा, आप अगर देखिए question देखके सारे answer निकाल लोगे, तो आपका confidence बढ़ेगा, और आपको पता चलेगा कि किस तरीके से exam में question पूछे जाते हैं, तो इसका second lecture जो है, जिसमें सारे important questions को मैंने solve कर रहा है, वो lecture जरूर देखिएगा, और अपना confidence जो है वो बढ़ाईएगा, क्योंकि यहां से एक या दो number जो है वो जरूर exam में पूछे जाते हैं, तो friends, आज के वीडियो में बस इतना ही था, I hope आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा, अगर अच्छा लगा है त तो please वीडियो को like करिएगा, share करिएगा और comment करके जरूर बताएगा कि वीडियो कैसा लगा, अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं कराएं, तो subscribe भी कलीजिए, क्योंकि इस तरीके के beneficial वीडियो जब भी में upload करूँगा, आपको उसका benefit मिलता रहेगा, तो friends, मिलते हैं अग झाल झाल